नमस्कार प्रभा सक्षी नियुस नाटे को रहा आप सभी का स्वागत है ग्यानवापी मामले में कुछ लोग भ्रहम फैलाते फैलाते अब देश के नियायलियों पर भी निशाना साथने लगए हैं इसमें कोई दोराय नहीं कि ग्यानवापी कोई मस्जित नहीं बलकि पूजा पार्ट शुरू भी हो चुका है देश के समस्त सनातनियों को उमीद है कि नंदी बाबा का इंतियार जल्द खत्म होगा और ग्यानवापी में जहां बाबा मिले हैं वहां भी पूजा पार्ट शुरू हो सकेगा इस बात की बड़ती संभावना को देखते वे कुछ लोग बॉकलाहट में कुछ भी बोल रहे हैं पहले औल इंडिया मुस्लिम परस्तन लाव बोर्ड ने दावा किया कि वारानसी जिला अदालत ग्यानवापी मस्जित के परिसर में स्थिक तहखाने में पूजा करने की अनुमती देने संबंदी फैसले पर जल्दबाजी में वहीं 1993 में ग्यानवापी के तहखाने में पूजा अर्चना बंद कराने वाले मुलाइम सिंग यादव के भाई और समाजवदी पार्टी के सांसद राम गुपाल यादव ने भी नियापालिका पर सवाल उठाते वे दावा किया है कि कई मौकों पर अदालतें सही फैसला न नजरिये से पेशकर भ्रम फैलाने में उस्ताद माने जाने वाले इतिहादे मिल्लत काउंसिल के प्रमुख मौलाना तौकी रजा खाने नियापालिका के खिलाफ घुर आपत्ती जनक बयान दिये हैं हम आपको यादे रादें कि तौकी रजा खान इससे पहले अतीक और प्रमुख में प्रमुख में जाने के शिगर आने की संभावनाओं पर प्यान देते हुए उन्होंने फिर से कई विवादि बाते कहीं हैं जो उनकी मुश्किलें बढ़ा सकते हैं ये इस बात का सुबूत है कि जो जितने कतल करेगा जो जितनी बेहिमानी करेगा जो जितनी लूट करेगा जो जितना देश को नुकसान पहुचाएगा जो देशवादियों को जितना नुकसान पहुचाएगा उसे उतना बड़ा सम्मान दिया जाएगा सब कुछ लागू कर दीजिए अब आपकी कोई बात नहीं सुनी जाएगी कोई बात नहीं मानी जाएगी C.A. लागू करने के बाद आप जो काम करने वाले हैं हम उसको पहले करने के लिए तैयार हैं आप हमारी आजादी पर हमला करना चाहते हैं हम खुद गिरफतार होने के लिए तैया रहे हैं जुम्ह को मैं जा रहा हूं मेरे सासी जा रहा है जो आना चाहेगा वो आएगा जो नहीं आना चाहेगा वो नहीं आएगा जिसे इन तमाम चीजों से तकलीफ है मैं हिंदू और मुसल्मान बची है आपको भरोसा है किया आपको बेमानी नजर नहीं आज रही है बाबरी मस्जित को हमने सबर कर लिया बाबरी मस्जित का हम जिक्र भी नहीं करना चाहते लेकिन ग्यानवियापी के बाद से बाबरी मस्जित का जिक्र दोबारा शुरू होना हुआ है हम ग्यानवियापी का जिक्र नहीं हम बाबरी मस्जित का जिक्र नहीं करना चाहते सिर्फ इसलिए के कानून हमारा और हमारे देश की अदालते बदनाम होती है बाबरी मस्जिस के सिलसले में जो बेएमानी की हमने सबर कर लिया कि किसी सूर्थ से फसाद खत्म होना चाहिए फसाद खत्म होने की नियत से उन तमाम बेएमानी को बर्दाश्ट किया उन्होंने हमारा बाबरी मस्जिस पे हक भी माना हमारी मिल्कियत मानी और उन दूसरे पक्ष के मूटिये रखने को अपराद माना उरोरे विद्वन्स को अपराद माना अपरादियों के हवाले आस्था की बुर्यात पर अपरादियों के हवाले हमारी जायदा कर दी गई यह अन्याए नहीं है इस अन्याए को हमने इसलिए बरदाश्ट किया हम अपने मुल्क में फसाद नहीं चाहते थे वही अन्याए, वही जल्ब, वही ज्याद्ती, वही बैइमानी अब ग्याणिव यापी के साथ करने जा रहे हैं यह लोग सरकार के दबाओं में अदालत काम कर रही है अदालत ये साबिट करें कि अदालत में इंसाफ हो रहा है अदालत को अपना वजूद दिखाना है अदालतों को अपना वजूद दिखाना है कि वो इमानदारी का फैसला करते हैं या बेहिमानी का फैसला करते हैं तो इन आमात कैसे ले लिए कहिए आपको आवाद उटा जो गलत है गलत को गलत बताना हर हिंदुस्तानी की जिम्मदारी है हर अच्छे हिंदुस्तानी की जिम्मदारी है मैं ग्यापन ग्यापन देने के लिए मैं तयापन मैं किसे दूँगा ग्यापन राश्पती को दिया जाता है ये परदान मंसरी को दिया जाता है किसे दिया जाता है मैं किसे ग्यापन दूँ मैं ग्यापन नहीं दूँगा मैं गिरफतारी दूँगा और ये गिरफतारी तब तक जारी रहेगी जब तक ये अन्याए खत नहीं होगा आपका मानना है कि देश में मुसलमान सुरक्षित नहीं देश में इनसाफ सुरक्षित नहीं है देश में मानफ़ता सुरक्षित नहीं है मानफ़ता की हत्या की जा रही है नियाए की हत्या की जा रही है और थर्म के आधार पर आस्था के आधार पर फैसले हो रहे हैं और आस्था के मताबिक अब ये बताएए कि मदर्सों में रामेर पढ़ाई जाएगी ये कौँ सा नयाए है मदर्सों में योगा किया जाएगा ये कौँ सा नयाए है हम तो पाच वक्त योगा करते हैं हमसे बड़ा योग करने वाला कौन है तो आप अपना धर्म जबरदस्ती हमारे उपर अगर थोपना चाहते हैं ये किसी भी कीमत पर बरदाश्ट नहीं किया जाएगा चुम्के मशूर है आप लोगों की नजर में है आप लोग उस पर चर्चा बार बार कर रहे है इस वज़ा से ग्यान व्यापी वरना ऐसी किसनी मश्चीजे है किसने मजार हैं किसने मजार से हैं जिन पर रात और रात खामोशी से बुल्डोजर चला दिया गया और उनको मस्मार कर दिया गया उनका कहीं आपने चर्चा नहीं किया communism किया क्यूंकि वो लोग नहीं चाहते थे कि उनका चर्चा हो ग्यान वैप़ी का चर्चा हो रहा है और ग्यान वैप़ी पे जिस قस्न की बेइमानी की जा रही है मैं तकलीफ इसलिए महसूस नहीं कर रहा हूँ कि मेरी मस्जद जबरदस्ती हत्याने की कोशिश की जा रही है बलके मैं इसलिए ज्यादा बेचान हूँ कि मेरे मुलक का कानून पूरी दुनिया में बन्नाम हो रहा है कि यहां नियाए के मंदिरों में अनियाए होता है तो नियाए के मंदिर जब अनियाए करने लगें तो जो जो जिम्बेदार शहरी हैं जो अच्छे लोग हैं मैं उनसे भी अपिल करूंगा कि तमाम लोग हमारे इस नियाए और अनियाए की लड़ाई में हमारा साथ दें और मैं नेज़िते किया है कि जब तक ये बेएमानी चलती रहेगी तब तक हम हिंदुस्तान में आजाद रहने के लिए तैयार रही है एक वक्त था जब हमने अपने बुल्क को आजादी दिना लिए के लिए संगर्श किया था जद्द जहद की थी लड़ाई लड़ी थी सरकारी तंतर पर किसी भी किस्व का भरोसा करना अपने आपको धोका देने के मतरादिफ है क्योंकि सरकार के सरवच पदो पर जो मैठे हुए है वो बेइमान है और खुली बेइमानी कर रहे है और जो बेइमानी करता है उसे इन आम दिया जाता है इसी इनाम के लालच में दीचे के तमाम लोग पूरा तंसर बेइमानी करने पर आमादा है मैं ये पूछता हूँ हेमन सोरें जो एक प्रदेश का मुख्य मंत्री है उसे घर से भाव जाना पड़े मूँ छुपाना पड़े इस से बड़े जल्म और ज्यात्ती क्या हो सकती है अभी हमें सोरें जेल गए है अभी कल अर्विन केजरी वाज जेल चले जाएंगे तो जो आपकी मांसिक्ता से जो मुत्तफिक नहीं है वो ना इंसान है ना हिंदुस्तानी है ना वो मानव है आपके नजर में वो राक्षास है और उसका ठिकाना जेल है मेरे सवाल का उत्तर यह नहीं है मेरे सवाल का उत्तर मैं यह जाना जादा हूँ कि आप किस जाज कमेटी पे बरोसा नहीं करता हूँ क्योंके बेहिमानिया साबिस हो चुकी है बेमानिया थाबित हो चुटी है, जस्टिस नजीर जैसे लोगों ने बेमानी किये जब सरकार बेमान है और सरकार इनाम बेमानों को दे रही है, तो फिर मैं किस तंस पे, किस जाज कमेटी पे बरुसा करूंगा, जो मुसल्मानों के खिलाफ, इंसानियस के खिलाफ इंसाम के खिलाफ जो काम करेगा मैं पूछता हूँ कि जजेज ने बेहिमानी की और उनको आपने इनाम दिया गवर्णरी दे दी राश्टामा दे दी इसका क्या मतलब है इसका मतलब यह है कि आप जजेज पे दबाओ बना रहे हैं सरकार के दबाओं मे फैसरी ली जा रहे हैं लादश में फैसरी ली जा रहे हैं फिर हम किस सर्वोच ने आया ले अगर यह काम कर सकता है मुझे बड़ी तक्रीफ है पूरी दुनिया में मेरे मुल्क का कानून बदनाम हो रहा है मेरे मुल्क का इंसाम बदनाम हो रहा है इस से बड़ा अपराद क की ती अपना एमान बेचा सा उजजज दे इसी वज़ए से उनको ये इनामात मिले अभी जस्टिस नजीर को गृषर का जमीर कहीं जिन्दा है तो जस्टिस नजीर को गवषरा आया है उसको ठुगड़ा देना चाहिए और इनकार कर देना चाहिए कि हम किसी भी खिबत पर रिश्वत नहीं लेंगे तो रिश्वत लेकर जबाव में आकर खौफ में आकर आप अधालतों को बदनाम करने का काम कर रहा है इससे बड़ा अपराद इससे बड़ा अन्याय कुछ नहीं हो सकता इन तमाम अन्यायों के खिलाफ मस्जिदों पर बुल्डोजर चलाया जा रहा है जल्मों सित्म की हद की हुई है मुसल्मानों के लिच्चिंग की जा रही है मुसल्मानों को बेज़त किया जा रहा है तमाम लोगों के साथ जयातिया हो रही है देश को बर्माद करने का काम किया जा रहा है इन तमाम तक्लीफों परशानियों के खिलाफ हमने ये तैय किया है कि हमारी मौजूदगी में ये सब हो रहा है तो या तो हमें मर जाना चाहिए या हमें गिरफ़तार हो जाना चाहिए मर जाने की हमें अजाज़त नहीं है आत्मात्या करने का हमारे हां कोई प्रावधान नहीं है इसलिए हम दे जटे किया है कि हम सामोशी गिरफ़तारी देंगे और तब तक ये गिरफ़तारी हमारी चलती रहेगी जब तक ये अन्याए देश से खत्म नहीं होगा कोट का कहना है कि उपे मजबे के साथ में जोड़ी की है और उसी वहाद पर उन्होंने अनुमती दिया है कि पूजा कर सकते हैं आस्था की मुनियाद पर उन्हें दे दिया गया यहां सुबूत मिल रहे हैं अगर तुमारे अंदर जरा सा भी इनसानियत है तो सुबूत के बावजूद आप मुसल्मानों को मच्छडी मुसल्मानों के हवाले कर दीजिए दूसरी बात के सुबूत महां इसलिए मिले हैं कि जो हिंदू मुसल्मान हुए उन्होंने अपने अबादत खाने को मस्जिद में तबदील कर लिया पहले हिंदू थे पूजा करते थे तो वो तमाम निशानात मौजूद हैं वो हिंदू जब मुसल्मान हो गया उसने अपनी मंदिर को य ये मिटाना मुश्किल नहीं था लेकिन मैंने वो निशानात नहीं मिटाए क्यूंके मैंने सुएच्छा से हिंदू समाज ने सुएच्छा से अपने मंदिर को मस्जिद में तबदील किया आदा मंदिर रहने दिया आदा मस्जिद मना दिया दिपकत क्या है हिंदूस्तान म मेल जोल का माहूल हमेशा रहा है और वो माहूल हम बनाए रखना चाहते हैं किसी भी हालत में हमारा एकता और भाईचारे का माहूल खत्म नहीं होना चाहिए मत्रा में भी A.S.I. की जो रिपोर्ट आई है उसमें भी कहा है कि यहां पर किशन मंदिट था को दोड़ के मंदिट बनाई गी जोड़ बोलते हैं बेमानी करते हैं मत्रा का यह साबित है उसके काख़ात मौजूद हैं कि मत्रा को मत्रा मंदिट तरस्ट को इदगाह कमेटी ने जगा दी है और आज उस पर उल्टा यह जल्म हो रहा है कि उनसे उनका हक चीनने की कोशिश की जा रही है यह तमाम चीजें असल में मैं बार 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 यह बात कहता हूँ कि यह तमाम चीजें असल में इसलिए हो रही है कि देश में राजनीती की जा रही है चुनावी फाइदा हासल करने के लिए 80-20 का खेल बनाया जा रहा है और 2024 वो राम मंदर पर जीतना चाहते हैं 2027 यूपी का चुनाओ वो गयनवैपी पर जीतना चाहते हैं फिर 2029 का चुनाओ वो मतरा इदगाह पर जीतना चाहते हैं तो ये ऐसे उन्हें तीन हजार की लिस्ट बनाई हुई है इसी निये कहते हैं कि हम 50 साल 100 साल हुकूमत करेंगे ऐसी बेइमान हुकूमत किसी भी कीमत पर किसी भी अच्छे हिंदुस्तानी को हिंदू या मुसल्मान किसी भी अच्छे हिंदुस्तानी को ऐसी बैमानी अगर बरदाश्ट है इसका मतलब यह है कि हमारे अंदर की अच्छाई कहीं मर चुकी है हमारे अंदर से वक्त फिर आया है वोही आजादी का अंदुलन आज हमें फिर से शुरू करना है तब अपना देश आजाद कराना था इसलिए संगर्श किया गा था अब हमें अपने देश को नफरतों तासुब और बैमारियों से निजाद दिलाने के लिए हमें अपने आपको गिरफतार कराना है और इसकी शुरूआत मैं बरेली से कर रहा हूँ और इन्शालला पूरे हिंदुस्तान में पूरे मुल्क में ये गिरफतारियां दी जाएंगी आज हम बरेली से इसकी शुरूआत करने जा रहे हैं जुम्हे को पहली गिरफतारी इन्शालला मैं देने जा रहा हूँ और अपील करता हूँ कि तमाम लोग जो मानवता बेविश्वास रखते हैं जो इन्साफ में और अच्छाई में यकिन रखते हैं मेरी इस महिम्मे साथ दे और वो तमाम लोग जो इन बेईमानियों इन जल्मों के खिलाफ है खुस्वास नए अपने मुसल्मान भाईयों से अपिल करता हूँ कि तमाम लोग अपने अजला में अपने अपनी जगहा पे अपने अपने सूबों में जेल भरो अंदोलन की शुरुआत करें जुमे से हमारा ये अंदोलन शुरू होने जा रहा है जुमे को तीन बज़े से चार बज़े से चार बज़े सक मैं इसलामी इंटर कॉलिज बे रहूंगा फिल्ड बे और चार बज़े मैं कलेक्टेट पैदल जाओंगा और वहाँ पे ग्रफतारी दूँगा परसनला कानून है मौजूद है लेकिन कोई अदालत मौस्लिम परसनला के मताबिक मौस्लिम मसाइल को हल नहीं कर रही है मौस्लिम मसाइल के जो फैसले है वो अपने कानून के मताबिक अपनी समझ के मताबिक फैसले किया जा रहे है परसनला के मताबिक नहीं किया जा रहे है इसका मतलब यू सी सी लागू है आपको लाने की जरूरत क्या है बिना लाए ही बिना बिल लाए ही जब आप वो काम कर रहे हैं तो बिल लाने की क्या जरूरत है और हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि बिल नहीं आया है तो भी हमें उन्हीं चक्लीफों से गुजरना पढ़ रहा है बिल आने के बाद भी उन्हीं चक्लीफों से गुजरना है अगर आप भी लेना चाहते हैं देश-दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को साथ ही नीचे दिये बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके